हेलो Class5, आज हम करेंगे पाठ चार, हम सुमन एक उपवन के। हम सब सुमन एक उपवन के, एक हमारी धरती सबकी, जिसकी मिट्टी में जन्मे हम, मिली एक ही धूप हमें है, सींचे गए एक जल से हम, पले हुए हैं झूल झूल कर पलनों में हम एक पवन के। सूरज एक हमारा, जिसकी किरणें उर की कली खिलाती, एक हमारा चाँद, चांदनी जिसकी हम सबको नहलाती। मिले एक से स्वर हमको हैं भंवरों के मीठे गुंजन के, रंग रंग के रूप हमारे अलग अलग है क्यारी क्यारी, लेकिन हम सबसे मिलकर ही है उपवन की शोभा सारी। एक हमारा माली, हम सब रहते नीचे एक गगन के, कांटों में खिलकर हम सबने हंस हंस कर है जीना सीखा, एक सूत्र में बंधकर हमने हार गले का बनना सीखा। सबके लिए सुगंध हमारी, हम श्रृंगार धनी निर्धन के। तो बच्चों, इस कविता में कवि हमें ये कहने का कोशिश कर रहा है कि हम सभी देश देशवासी एक ही बाग में खिले फूलों के समान हैं, एक ही धरती पर रहते हैं। इसी इस धरती की मिट्टी में ही हमारा जन्म हुआ है। हमें एक सी धूप प्राप्त हुई है और एक सी ही चांदनी हमें मिली है। यहाँ पे जो हवा बहती है वह हवा सब कोई सबको झुलाती है। एक जो सूरज की किरणें हैं सबको बराबर मिलती हैं और जब ठंड के बाद ये सूरज की किरणें हम पर पड़ती है तो हमारा मन खिल उठता है। इसी तरह रात को जिस दिन चाँद चमकता है या चांदनी रात होती है, ऐसे लगता है जैसे कि हमारा सारा वातावरण वातावरण चांदनी में नहा रहा है। हम सब कोई को एक ही स्वर मिला है, एक ही मीठी बोली भंवरों जैसी मिली है। रंग रंग के रूप हमारे, अलग अलग तरह के हमारे रंग हैं, अलग अलग तरह के हमारे रूप हैं, अलग अलग है क्यारी क्यारी। क्यारी क्यारी से इधर मतलब है प्रांत। हम अलग अलग प्रांतों या जगहों से हैं, लेकिन फिर भी हम सब मिलकर इस धरती की शोभा, जो धरती को यहाँ बाग या उपवन कहा गया है और हमें फूल कहा गया है, जिस तरह एक फूल पूरे बाग की शोभा बढ़ाता है, अलग अलग रंग का होता है, अलग अलग खुशबुओं के फूल होते हैं, लेकिन वे सब मिलकर आपस में एक बाग की शोभा बढ़ाते हैं। इसी तरह हम सबके रंग रूप अलग हैं और हम अलग अलग प्रांतों से आए हैं, फिर भी हम सब आपस में मिलकर रहते हैं और इसी इसी के चलते ये धरती रूपी उपवन यानी कि धरती रूपी इस बगीचे की शोभा बढ़ती है। एक हमारा माली, हम सब। तो आगे ये कहा गया है कि हमारा माली भी एक है, जो कि इधर ईश्वर को कहा गया है। जिस तरह एक माली अपने फूलों के बीच भेदभाव नहीं करता, उसी प्रकार ईश्वर भी हमारे बीच भेदभाव नहीं करता और हम सबको हर चीज़ बराबर देता है, चाहे वो धूप हो या चांदनी रात हो या हवा हो या कोई भी चीज़ हो। रहते नीचे एक गगन के, तो हम सारे इसी एक आसमान के नीचे रहने वाले हैं और ईश्वर रूपी माली भी हमारा एक ही है। कांटों में खिलकर हम सबने, कांटों से यहाँ पे तात्पर्य या मतलब है कष्ट, कि हमारे जीवन में बहुत कष्ट आते हैं। जिस तरह एक सुंदर फूल होता है, बहुत ही प्यारा होता है, पर फिर भी उसमें कांटे होते हैं, ठीक उसी तरह हमारे जीवन में भी कष्ट आते हैं। और इतने कांटे होने के बावजूद भी एक जिस तरह एक फूल खिलता है, अपनी सुंदरता और खुशबू और महक बिखेरता है, उसी प्रकार सब कष्टों को काट कर भी हम हंस हंस कर जीना सीख चुके हैं। एक सूत्र में बंधकर हमने हार गले का बनना सीखा। जिस तरह से अलग अलग फूल को आप एक माला या एक धागे में परो कर एक बड़ी सी माला बन जाती है, इसी तरह हम अलग अलग होने के बावजूद भी सारे एक हैं। ऐसे लगता है जैसे कि एक ही माला में हम सब पिरोए हुए हैं और हमें हमारे बीच में इतना अंतर होते हुए भी हमारे मन में कोई भेदभाव नहीं है। सबके लिए सुगंध हमारी, हम श्रृंगार धनी निर्धन के। तो इसी तरह जिस तरह की फूलों की खुशबू सबके लिए समान होती है, चाहे उसे गरीब सूंघे या अमीर सूंघे, ये तो नहीं है कि अलग अलग मिलता है। ठीक उसी तरह हम सब अलग अलग होते हुए भी हम एक है, चाहे हम गरीब हों या अमीर हों, हम सबने एक एक संग संग मिलकर रहना सीख लिया है। जिस तरह एक फूल की जो माला होती है, चाहे तो वो अमीर के गले में डालो या गरीब के गले में डालो, वो बराबर उस गले को सजाता या सुशोभित करता है। ठीक उसी प्रकार हम सब अलग अलग होते हुए भी, अमीर गरीब होते हुए भी हमारे मन में कोई फ़र्क नहीं है और इस धरती पे, इस गगन के नीचे हम सारे एक होकर रहते हैं। और ये जो ईश्वर है, ये हमारा माली है और ये हम सब में कोई फ़र्क नहीं करता और हमें समान रूप से धूप, हवा, जल, वायु सब प्राप्त करवाता है। तो अब हम करेंगे इस पाठ का पाठ अभ्यास। सुमन, सबसे पहले हम करेंगे शब्दार्थ। सुमन, फूल, पवन, वायु, भ्रमर, भौरा, श्रृंगार, सजावट, शोभा, उपवन, बगीचा और हृदय, एक सूत्र इकट्ठे होकर। अब हम करेंगे इस पाठ के प्रश्न उत्तर। प्रश्न एक, उपवन के फूलों को क्या क्या समान चीज़ें प्राप्त होती हैं? उत्तर, उपवन के फूलों को एक सी धरती, मिट्टी, धूप, जल, सूर्य की किरणें, चाँद की चांदनी, भंवरों का गुंजन आदि सब कुछ एक समान रूप में प्राप्त होती है। प्रश्न दो, उपवन की शोभा किनसे बनती है? उत्तर, उपवन की शोभा फूलों से बनती है। फूलों ने हंसकर जीना किससे सीखा है? उत्तर, फूलों ने हंसकर जीना कांटों से सीखा है। प्रश्न चार, एक सूत्र में बंधकर हमने हार गले का बनना सीखा, इस काव्य पंक्ति का क्या अर्थ है? उत्तर, इस पंक्ति का अर्थ है कि अलग अलग होते हुए भी हम सब एक ही धागे से बंधकर हार के रूप में गले की शोभा बने हुए हैं। प्रश्न पाँच, फूल अपनी सुगंध किसे देता है? उत्तर, फूल अपनी सुगंध सबको देता है। अब हम आगे करेंगे चार पाँच वाक्यों में उत्तर लिखो। प्रश्न, कवि ने फूल के द्वारा क्या संदेश दिया है? पाँच वाक्यों में लिखो। उत्तर, कवि ने फूल के द्वारा संदेश दिया है कि जिस प्रकार फूल अलग अलग रंगों के होते हैं लेकिन सभी मिलकर उपवन की शोभा बढ़ाते हैं, इसी प्रकार अलग अलग जातियों प्रांतों में रहते हुए सभी लोग भारत देश की शोभा बढ़ाते हैं। फूलों के समान ही सभी मनुष्य को परस्पर मिलजुल कर रहना चाहिए। फूलों के समान ही मनुष्य को अपने अच्छे कर्म, सत्य सदाचार और सदाचरण की महक चारों ओर बिखे बिख बिखरानी चाहिए। हमें और भी एक दो संदेश मिलते हैं कि जिस तरह फूल कांटों से ना घबराकर बल्कि हँसते रहते हैं, उसी तरह हमें कष्टों से घबराना नहीं चाहिए और हम सबको को मिलजुल कर रहना चाहिए और गरीब और अमीर में कोई फ़र्क नहीं करना चाहिए।
प्रश्न दो, प्रकृति जैसे मिट्टी, वायु, सूरज, चाँद, भंवरे अपने गुण देने में कोई भेदभाव नहीं करते, वह निस्वार्थ भाव से देते हैं। इसी प्रकार पाँच उन प्राकृतिक वस्तुओं के नाम लिखो जो सबको समान भाव से देते रहते हैं। उत्तर, सर्दी, गर्मी, वर्षा, फल, फूल, नदियों का कल कल करता बहता जल आदि ऐसे प्राकृतिक उपहार हैं जो सभी प्राणियों को समान भाव से मिलते हैं। अब हम करेंगे सरलार्थ करो। कांटों से खिलकर हम सबने हंस हंस कर है जीना सीखा, एक सूत्र में बंधकर हमने हार गले का बनना सीखा। सबके लिए सुगंध हमारी, हम सिंगार धनी निर्धन के। यह पद्यांश हम सुमन एक उपवन के नामक कविता से लिया गया है। इसमें कवि कहता है कि हम सभी देशवासियों ने मुसीबतों तथा कठिनाइयों का डटकर सामना करना सीखा है। हमें रास्ते के कांटों की कोई परवाह नहीं है। हम सभी एक ही धागे से बंधे हुए हैं। हमने एक हार बनकर भारत माँ की शोभा बढ़ाई है। हम सब एक हैं। हमारी खुशबू सभी के लिए समान है। हम अमीर गरीब सभी की शोभा हैं। हम किसी से कोई भेदभाव नहीं रखते। अब हम करेंगे वाक्यों में प्रयोग करो। उर की कली खिलना, खुश होना। अपने जन्मदिन पर चाचा जी से सुंदर घड़ी पाकर मेरे तो उर की कली खिल गई। दूसरा, गले का हार बनना, अति प्रिय यानी कि बहुत ज़्यादा खास। अपने अच्छे कार्यों से मंत्री तो राजा के गले के हा, गले का हार बन गया। अब हम करेंगे समानार्थक शब्द। सुमन प्रसून, उपवन बाग, धरती धरा, जल पानी, पवन हवा, सूरज सूर्य, चाँद राकेश, भ्रमर भंवरा, गगन आकाश। अब हम करेंगे विपरीत शब्द को मिलाओ। धरती आकाश, धूप छाया, चांदनी अंधेरी, सुगंध दुर्गंध, धनी निर्धन। अब हम करेंगे नए शब्द बनाओ। सूत्र, आधा त और र को मिला के बनता है त्रय। उससे कुछ शब्द हैं जैसे पुत्र या पात्र। श्रृंगार, श और री इन दोनों को मिलाकर बनता है यह शब्द श्री, श्रृंग, श्रृंग, श्रृंगल। तो बच्चों ये पाठ यहीं ख़त्म होता है। If you are new on this channel please like, share and subscribe. Thank you very much everyone. Bye bye.